और बड़ी खबर इस वक्त है, यूक्रेन ने अब रूस का प्रस्ताव ठुकरा दिया है। बेलारूस की तरफ मानवीय कॉरिडोर का प्रस्ताव ठुकराने की इस वक्त ये बड़ी खबर आ रही है, जहां एक तरफ कोशिश ये हो रही है कि बातचीत तो हो लेकिन ह्यूमैनिटेरियन कॉरिडोर्स बनाया जा सके, साथ ही सीज फायर को लेकर भी कई अहम डिसीजंस लिए जा रहे हैं। लेकिन इस बीच बड़ी खबर यह है कि अब रूस ने यूक्रेन ने रूस का यह प्रस्ताव ठुकरा दिया है। साथ ही इंटरनेशनल कोर्ट की सुनवाई में अब रूस शामिल नहीं होगा। इस वक्त की एक और बड़ी खबर है, यूक्रेन पर हमले के मामले में आईसीजे में यह सुनवाई हुई है और यूक्रेन ने रूस के खिलाफ कोर्ट में अपील की है। यूक्रेन पर हमला के मामले में अब इंटरनेशनल कोर्ट में सुनवाई को लेकर इस वक्त की यह बड़ी खबर आ रही है।
तो आप त्रिपाठी सर, जैसा हम जिक्र कर रहे हैं कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस क्या रूस को वहां पर ले जाना या उससे कुछ फायदा मिलेगा, क्योंकि अब से पहले हमने तो देखा नहीं कि जो ताकतवर देश होते हैं उन पर इस तरह के कोई भी कोई भी अगर फैसला आता है तो लागू करते हैं।
देखिए, सिर्फ एक ये नरेटिव पैदा करने, नरेटिव क्रिएट करने या एक तरह से इसको हाइप करने की, देखिए यूक्रेन विक्टिम है और रूस ने इसके खिलाफ इतने अत्याचार किए, इसके अलावा इस पे पब्लिक ओपिनियन जनरेट करने, इसके अलावा लीगली तो कोई भी ऐसा इससे फ़ायदा नहीं होने वाला, क्योंकि जैसे मैं बता चुका हूँ कि रूस हो या कोई भी और देश हो, आईसीजे के पास इसकी इम्प्लीमेंटेशन की पावर नहीं है। अपने आप ही देखिए, सिविलियन कुछ होता है तो कोर्ट कोर्ट जजमेंट देते हैं, तो उसके बाद आप जाते हैं इम्प्लीमेंटेशन के डिक्री को एग्जीक्यूट कराने, तो वहाँ तो कोई भी किसी भी जजमेंट को एग्जीक्यूट कराने का, इम्प्लीमेंट कराने का कोई पावर न आईसीजे के पास है और न ही यूनाइटेड नेशंस के पास है, जब तक कि कोई देश, कोई पार्टी उसमें इतनी ताकतवर ताकतवर नहीं।
मिशन सर, यही एक वजह है कि हम इतने दिनों से ये कह रहे हैं कि ये सिर्फ एक माइंड गेम्स चल रही है और किसी तरह से दबाव बनाने की कोशिश, जो कि एग्जीक्यूशन में कभी कुछ नहीं हो सकता। रूस इस बात से वाकिफ है।
बिल्कुल।
मेरे से देखिए, ये जैसे एम्बेसडर त्रिपाठी ने भी बोला है, ये बेसिकली सिंबॉलिज्म है एक सपोर्ट डालने का।
जी सर।
और जिस प्रकार इन्होंने भी बताया, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस जो ताकतवर देश है उनका उसके उसकी तो वहाँ चलेगी ही नहीं। बेसिकली छोटे देश हैं, जैसे मेरे को याद आता है मैं जब रवांडा में था वहाँ 1.5 मिलियन जेनोसाइड हुआ था, उसके बाद आईसीजे बहुत लंबा चला था और फिर उन्होंने मेरे ख्याल पिछले दो या तीन साल में जाके कोई जजमेंट दिए थे।
जी
तो वो ऐसे देश है जहाँ उनकी कोई सुनवाई नहीं है, लेकिन बड़े देश जहाँ हैं वहाँ पर तो इसकी वैल्यू rightly so it is zero.
बिल्कुल। जीरो हो जाती है, Zero हो जाती है। उसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल ही चाइना है, क्योंकि चाइना को लेकर इसलिए हम जिक्र कर रहे हैं कि चाइना के ऊपर बताया गया था कि साउथ चाइना सी में जो आपने आइलैंड कब्जा कर रखा है वो फिलीपींस का, उसको छोड़ दीजिए। चाइना ने क्या किया, चाइना ने वहां पर अपने मिलिट्री बेस बना लिए, उन्होंने वहां पर अपने एयरपोर्ट बना लिए।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।